नमस्कार दोस्तों, Dear Stenographer चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आपका स्किल स्किल टेस्ट बहुत नज़दीक है, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए Dictation बोली जाएगी और ये Dictation सौ शब्द प्रति मिनट की स्पीड से बोली जाएगी। और इसकी pdf कई दोस्त कंफ्यूज हो रहे हैं, तो इसकी pdf दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है डेली, तो आप टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर सकते हो Dear Stenographer सर्च करके, या फिर उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाता है, तो आप वहाँ पे जाके भी आप उसको ज्वाइन कर सकते हो ताकि आप daily Dictation इसकी प्राप्त कर सको। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। आधुनिक समय में महिला सशक्तिकरण आवश्यक विषय है, इस पर हमें अमल करने की ज़रूरत है। महिलाओं द्वारा खुद के जीवन का निर्णय खुद लेने की आज़ादी को हम महिला सशक्तिकरण कहते हैं। आज की महिलाओं की काफ़ी अधिकार प्राप्त है जो उन्हें इस समाज में आज़ादी का जीवन प्रदान कर रहे हैं, पर आज भी इसमें सुधार की ज़रूरत है। हमारा देश जब गुलामी की जंजीर में बंधा था, उस समय भी भारतीय लोगों के मन में महिलाओं के प्रति सम्मान और आदर, स्वतंत्रता का भाव था, जिस कारण देश के संविधान में महिलाओं को विशेष अधिकार दिए गए हैं। एक समाज के विकास के लिए महिलाओं का जगह होता बहु आवश्यक है, क्योंकि एक पुरुष की भांति एक महिला स्वतंत्र होकर वो हर असंभव कार्य करने की क्षमता रखती है जो पुरुष नहीं कर पाते हैं। आधुनिक महिलाओं को समाज की इन जंजीरों को तोड़कर इस दुनिया को अपना महत्व बताना होगा। आज का पुरुष प्रधान समाज महिलाओं के महत्व से अवगत नहीं है। वे महिलाओं को किसी भी कार्य करने के लिए योग्य नहीं समझते हैं। जब तक महिलाएं खुद को स्वतंत्र नहीं करा पाएंगी, तब तक महिलाओं को कमज़ोर ही समझा जाएगा। इसलिए हमें महिलाओं को अधिक से अधिक अवसर प्रदान कर उनकी असली छवि को इस समाज के सामने प्रस्तुत करना होगा। पैरा।
महिलाओं पर हो रहे अपराधों का प्रमुख कारण दहेज प्रथा, अशिक्षा, यौन हिंसा, असमानता, भ्रूण हत्या, महिलाओं के प्रति घरेलू हिंसा, बलात्कार, वेश्यावृत्ति, मानव तस्करी है, जो महिलाओं को कमज़ोर बना रहे हैं। भारतीय संविधान में भी लिंग भेद को गैर कानूनी माना गया है, पर आज के राक्षस लोग महिलाओं के प्रति भेदभावपूर्ण जीवन जी रहे हैं। तभी तो आज तक हमारा देश विकसित देशों में शुमार नहीं है। किसी भी व्यक्ति के शारीरिक तथा मानसिक आधार पर हम उसे कमज़ोर या मजबूत नहीं कह सकते हैं, पर आज महिलाओं के साथ यही हो रहा है। उनकी मानसिकता के आधार पर उन्हें कमज़ोर बताया जाता है। आज के समाज में महिलाओं को बच्चों को जन्म देना ही उनका कर्म मानते हैं, पर आज की महिलाएँ हर कार्य करने में सक्षम है। महिलाओं को अवसर देने पर वे पुरुषों को टक्कर दे रही हैं। आजकल महिलाओं को तलाक की समस्या अचानक तेज़ी से सामने आ रही हैं। लोग छोटी बड़ी बात पर महिला को तलाक देने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसलिए भारतीय सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए भारतीय संविधान संशोधन एक सौ आठ के अनुसार महिला तैंतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी मानी गई है, जो महिला के साथ हो रहे इस अपराध को कम करने में सहायता करेंगी। पैरा महिलाओं की स्वतंत्रता तथा उन्हें समान अवसर प्रदान करने के लिए अनेक कदम उठा रही है। इसी पहल में सरकार ने अनेक योजनाएँ बनाई है तथा महिलाओं को शिक्षित बनाने और स्वतंत्र करने के प्रयास कर रही है। सरकार के प्रयासों और समाज की जागरूकता, महिलाओं के शिक्षा स्तर में बढ़ोतरी के कारण आज की शहरी महिलाएँ तेज़ी से विकास करती जा रही है, लेकिन आज भी गाँवों में महिलाएँ पिछड़ी हुई हैं। शहरों में महिलाओं की साक्षरता दर बहुत अधिक है।
जबकि ग्रामीण इलाकों में ये बहुत कम है। यानी आज भी हमें ग्रामीण लोगों को जागरूक बनाना होगा तथा शहरी महिलाओं को अपने कार्यों से सभी को प्रेरित करना होगा। पैरा। हमारे समाज में जितने भी महान पुरुष हुए, उन सभी ने नारी के महत्व को स्वीकारा है और नारी समाज के विकास के लिए कार्य किया है। लेकिन जिस प्रकार से हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, ठीक उसी प्रकार से आज जहां समाज में आधी आबादी पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ रही है, तो वहीं दूसरी ओर नारी शोषण अभी भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। स्टॉप पैरा। आज इस उपभोक्तावादी युग में जिस उत्पाद से नारी आकर्षित नहीं लगती है, वह उत्पाद महत्वहीन मान लिया जाता है। इतना ही नहीं, अनेक उत्पादों के विज्ञापनों में नारी को या यूं कहें तो उसके देह को प्रमुखता से दिखाया जाता है। दूसरी तरफ राह चलते लड़कियों के साथ दुष्कर्म, छेड़छाड़ के मामले आम हो गए हैं। ऐसे में नारी समाज का जागरूक होना समय की मांग बन चुका है, क्योंकि हमारे समाज में प्रारंभ से ही पुरुषों को ऐसे परिभाषित किया गया है जैसे वह वीर योद्धा, तनी हुई मूंछ वाला और मजबूत बाहों वाला हो, तो वही नारी से हमारा अभिप्राय सदैव पतिव्रता, सती, साध्वी, अबला आदि से होता है। ऐसे में महिलाओं को यही सिखाया जाता है पैरा कि वह कोमल हृदय वाली, क्षमाशीलता और सौंदर्य का गुण धारण करती है, जिसके चलते यदि कोई महिला किसी पुरुष के बराबर योग्यता या प्रतिभा का परिचय देती है तो अक्सर पुरुष उसे अपने स्वामित्व और स्वाभिमान पर अतिक्रमण समझते हैं और महिलाओं को खुद से ऊपर बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। ऐसे में आज नारी का सशक्त होना बहुत ज़रूरी है, तभी मानव जीवन का कल्याण संभव है। स्टॉप पैरा।
जब बात नारी सशक्तिकरण की आती है तब हमारे समाज की उन नारियों का ज़िक्र किया जाता है जिन्होंने अपने अदम्य साहस से संपूर्ण विश्व में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। प्राचीन समय की बात करें तो भारतीय समाज में गार्गी, विदुषी, मैत्रेयी, मीराबाई आदि ऐसी नारियाँ हुई जिन्हें न केवल अस्त्र विद्या बल्कि शास्त्र विद्या का भी अच्छा ज्ञान प्राप्त था। मध्य भारत में रानी लक्ष्मीबाई, चेन्नम्मा, विजय लक्ष्मी पंडित, सुचेता कृपलानी, सावित्रीबाई फूले आदि नारियों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ व समाज में पहले पाखंड और अंधविश्वास के खिलाफ मोर्चा संभाला। स्टॉप।